तो फ्रेंड्स, बीएड द्विवर्षीय पाठ्यक्रम जो है शैक्षिक सत्र 2019-20 और 20-21 यानी कि 2019 से 21 के लिए इस वर्ष जो प्रवेश परीक्षा होनी है और प्रवेश के लिए जो आयोजक विश्वविद्यालय है वह कौन सा है? महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर हम प्रवेश परीक्षा के प्रारूप के बारे में। तो प्रवेश परीक्षा के प्रश्न पत्र में जितने भी क्वेश्चन होंगे सब वस्तुनिष्ठ होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव होंगे। पूर्व वर्षों की भांति इस वर्ष भी नेगेटिव मार्किंग की प्रक्रिया यथावत बनी रहेगी और प्रत्येक सही उत्तर के लिए दो अंक मिलेंगे, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक तिहाई अंक काट लिए जाएंगे और जो प्रवेश परीक्षा होगी उसमें दो पेपर होंगे। बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले पेपर वन के बारे में, ठीक है। तो पेपर वन में दो खंड होंगे और दोनों ही खंड सभी के लिए कंपलसरी हैं। हाँ, यहाँ पर हिंदी और अंग्रेजी भाषा के लिए विकल्प होगा, यानी कि जो लोग चाहें वो हिंदी का विकल्प चुन सकते हैं और जो लोग चाहें वो अंग्रेजी का विकल्प चुन सकते हैं। दोनों ही भाषाओं के लिए अलग-अलग खंड निर्धारित होंगे। सामान्य ज्ञान से कुल मिला के प्रश्नों की संख्या होगी पचास और इससे एक प्रश्न होगा दो अंक का। अगर आप गलत उत्तर देते हैं तो आपका जो है पॉइंट सिक्स सेवन मार्क ये घट जाएगा, मतलब ये कि एक तिहाई अंक काटे जाएंगे, ठीक है। इसी प्रकार से भाषा का चुनाव आपको करना है, या तो आप हिंदी खंड का भाग उत्तर देंगे या फिर आप अंग्रेजी खंड का उत्तर देंगे। इस प्रकार से आपको पचास प्रश्नों का उत्तर देना है। एक सही जवाब का जो अंक होगा वो दो अंक होगा। गलत जवाब देने पर आपके पॉइंट सिक्स सेवन मार्क घटाए जाएंगे। तीन घंटे का कुल पेपर होगा और इसके लिए कुल अंक निर्धारित हैं दो सौ, ठीक है। बात करते हैं पेपर टू के बारे में। यह पेपर भी कुल तीन घंटे का ही होगा और इसमें भी दो खंड होंगे। खंड अ सबके लिए कंपलसरी है, जिसमें जनरल एप्टीट्यूड के प्रश्न होंगे। प्रश्नों की संख्या पचास होगी और अंक होंगे सौ, यानी कि सही जवाब देने पर एक प्रश्न का दो अंक दिया जाएगा, गलत जवाब देने पर आपके पॉइंट सिक्स सेवन मार्क यानी कि एक तिहाई अंक काटे जाएंगे। इसी प्रकार से विषय योग्यता के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करते समय अगर आपने अपने आप को कला वर्ग, विज्ञान वर्ग, वाणिज्य वर्ग या फिर कृषि वर्ग, जिस वर्ग के अंतर्गत आपने आवेदन किया है उसी वर्ग के खंड को आपको चुनना होगा और पचास प्रश्नों का आपको जवाब देना होगा। और ये सारे जो प्रश्न होंगे दो दो अंक के होंगे। गलत जवाब देने पर एक तिहाई अंक मतलब पॉइंट सिक्स सेवन मार्क काटे जाएंगे। कुल अंक होंगे दो सौ और समय मिलेगा तीन घंटे का। तो फ्रेंड्स, ये है एग्जाम पैटर्न, ठीक है। दोनों पेपर एक ही दिन में संपन्न होंगे। एग्जाम डेट आज जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो उन्नीस मार्च है और उन्नीस मार्च तक अभी तक इसके एग्जाम डेट के बारे में पता नहीं है। जल्द ही जैसे ही एग्जाम डेट डिक्लेयर होता है चैनल पर घोषणा कर दी जाएगी।
अब फ्रेंड बात करते हैं यहाँ पर जो QUESTION PAPER आया था, यानी कि बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2018 में जो QUESTION PAPER पूछा गया था, तो वो सारे प्रश्न मैं आपको दिखाने वाला हूँ। पेपर वन के अंतर्गत जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दो खंड होते हैं, तो यहाँ पर दोनों खंडों को मैंने शामिल किया हुआ है, यानी कि कुल मिला के पेपर वन के जो 100 प्रश्न हैं उन 100 प्रश्नों को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। खंड अ में सामान्य ज्ञान के प्रश्न हैं और ये सारे प्रश्न जो हैं बहुत ही महत्वपूर्ण भी हैं, क्योंकि इससे आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन से खंड यानी कौन-कौन से टॉपिक आपको तैयार करना है एग्जाम हॉल के लिए और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आइए वीडियो को थोड़ा जूम करते हैं और हल करते हैं इस QUESTION PAPER को। देखिए प्रश्न नंबर, प्रश्न संख्या एक का सही जवाब क्या होगा। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए ब्राजील में। निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन है? सही है इसका जवाब ऑप्शन डी, ठीक है, इनमें से कोई भी नहीं। तीसरा प्रश्न देखिए, प्रश्न है कि विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ का 48वां वार्षिक सम्मेलन हाल ही में किस देश में संपन्न हुआ? और इसका सही जवाब है option D that is Switzerland, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य का लोकसभा के संसद सदस्य के रूप में दूसरा सर्वाधिक प्रतिनिधित्व है? तो इसका जवाब क्या होगा? ऑप्शन डी, ठीक है, महाराष्ट्र। देखिए मैं यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में ही बात करूंगा ताकि समय आपका कम लगे और साथ ही साथ आपको ये पता चल सके कि कौन-कौन से टॉपिक आपको तैयार करने हैं। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर 5, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भारतीय भाषाओं की मान्यता से संबंधित है? तो इसका सही जवाब है 8वीं अनुसूची, यानी कि भारतीय संविधान से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाएंगे। निम्न में से किस देश ने हाल ही में पाकिस्तान को पराजित कर दृष्टिबाधित क्रिकेट विश्व कप जीत लिया है? और फ्रेंड्स इसका सही जवाब है, उस समय में इसका सही जवाब था भारत, यानी कि ऑप्शन ए। केंद्र सरकार ने नवगठित 15वें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? सही जवाब है ऑप्शन ए एन के सिंह। मुगल व राजपूतों के बीच खानवा का युद्ध कब हुआ था? तो ये प्रश्न इतिहास से है और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी दैट इज 1527, ठीक है, 8 का बी हो गया। गांधी जी द्वारा दांडी यात्रा आरंभ की गई थी, नौवां प्रश्न है, सही जवाब है 12 मार्च 1930 को। दसवां प्रश्न, स्वतंत्रता के पश्चात भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे? ये प्रश्न है और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 11, श्रीलंका ने हाल ही में हम्बनटोटा बंदरगाह किस देश को सौंपा है? सही जवाब है इसका चाइना, ठीक है।
इलेवन का बी। बारहवां प्रश्न, निम्न में से क्या पृथ्वी के घूर्णन का परिणाम है? और फ्रेंड्स इसका सही जवाब है तेरह का जो है, सॉरी सॉरी बारह का बी, ठीक है। इसको कहते हैं कोरियोलिस बल, कोरियोलिस बल। देखिए मैं आपको बता दूं कोरियोलिस बल के बारे में, इसका एक नाम कोरियोलिस इफेक्ट भी है, C O R I O L I S E W F E C T, Coriolis effect. तो फ्रेंड्स पृथ्वी के घूर्णन के कारण जो पवन होती है विंड, अपनी मूल दिशा में विक्षेपित हो जाती है और इसे ही कहते हैं कोरियोलिस इफेक्ट, ठीक है। इसका नाम फ्रांसीसी वैज्ञानिक के नाम पर पड़ा है और उन्होंने सबसे पहले इस बल के प्रभाव का वर्णन किया था कब? 1835 में। कब? 1835 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह को देखते हैं। बारह का सही जवाब तो आपको पता चल गया, पृथ्वी के घूर्णन का परिणाम है कोरियोलिस बल। और भारत के साथ किस देश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? सही जवाब है ऑप्शन ए श्रीलंका। तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को किस नदी के नाम से जाना जाता है? सही जवाब है ऑप्शन डी मतलब सांगपो। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारतीय मुद्रा के एक रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? सही जवाब है इसका ऑप्शन डी भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के सचिव के, ठीक है। तो सही जवाब है इसका ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं, भारत के संविधान में विनिर्दिष्ट लोकसभा सदस्यों की अधिकतम संख्या क्या हो सकती है? और इसका सही जवाब है पाँच सौ बावन, ठीक है। हालांकि वर्तमान में यह संख्या पाँच सौ पैंतालीस ही है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में उपराज्यपाल की नियुक्ति की जाती है? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, आपने देखा होगा एलजी बोलते हैं इसे, ठीक है। तो ऑप्शन बी है दिल्ली। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से बेमेल छाटिए, बेमेल का चुनाव करना है और सही जवाब है ऑप्शन डी त्रिपुरा। आप बताइए कि क्यों। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित चार राज्यों में से किसका भौगोलिक क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि ये जो चार राज्य दिए गए हैं इसमें से जो भौगोलिक क्षेत्रफल है वह उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक है, ठीक है। क्योंकि इन चार राज्यों की तुलना करने पर ही इनका जवाब देना था, तो ऑप्शन सी इस करेक्ट आंसर होगा। और जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से भारत का कौन सा सर्वाधिक साक्षर राज्य है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी का, सॉरी ट्वेंटी का सी होगा, ठीक है, यानी कि मिजोरम। तो ये प्रश्न हो गए बीस। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम कानून मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? ट्वेंटी वन का डी सही जवाब होगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर। अगला प्रश्न ट्वेंटी टू, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब है जी वी मावलंकर, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, ट्वेंटी थर्ड, भारत में वर्तमान में कुल कितने राज्य हैं? तो इसका सही जवाब है कुल उनतीस राज्य हैं, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, प्रथम क्रिकेट विश्व कप किसने जीता था? तो सही जवाब है इसका ऑप्शन डी, यानी कि जो पहला क्रिकेट विश्व कप हुआ था उसको वेस्ट इंडीज ने जीता था। अगला प्रश्न, संयुक्त राष्ट्र की महिला अध्यक्ष कौन थी? संयुक्त राष्ट्र की महिला अध्यक्ष कौन थी, ये क्वेश्चन है। सही जवाब है इसका विजय लक्ष्मी पंडित। चंद्रमा पर उतरने वाला पहला व्यक्ति कौन था? इसका सही जवाब होगा नील आर्मस्ट्रांग। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, एक इंच बराबर कितने सेंटीमीटर के होते हैं? सही जवाब इसका 2.51 सेंटीमीटर, एक इंच में 2.51 सेंटीमीटर होता है। अगला प्रश्न, भारत का राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत करता है? सही जवाब है ऑप्शन बी बारह सदस्य। किस रक्त समूह के व्यक्ति सभी रक्त समूहों के रक्त को स्वीकार कर सकते हैं? और फ्रेंड्स इसका सही जवाब आपको देना है और सही जवाब है इसका option A, that is A B. Question number thirty, पर्वत केटू के नाम से भी जाना जाता है। सही जवाब है गॉडविन ऑस्टिन। ठीक है, अगला प्रश्न थर्टी वन, लखनऊ किस नदी के तट पर स्थित है? सही जवाब है ऑप्शन डी गोमती। और ये भी आप जान लीजिए कि गोमती जो नदी है ये जौनपुर शहर को बीचों बीच दो भागों में बांटती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, भारत का पहला जासूसी उपग्रह कौन सा है? और फ्रेंड्स ये है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, सही जवाब इसका ऑप्शन बी यानी कि रीसेट। ठीक है, थर्टी थ्री देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ सत्तर किससे संबंधित है? सही जवाब है ऑप्शन डी यानी कि जम्मू कश्मीर राज्य के संबंध में अस्थायी उपबंध किया गया है अनुच्छेद तीन सौ सत्तर के अंतर्गत। भारत में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की थी? प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। सही जवाब इसका होगा option D Lord Macaulay. Thirty five, निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता है? और सही जवाब है इसका ऑप्शन बी नीति आयोग को। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स देखते हैं और इसका भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा निर्धारित करने के लिए स्थापित किए गए आयोग का अध्यक्ष कौन था? ये प्रश्न है। सही जवाब है इसका साइरिल रेडक्लिफ। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है इसीलिए इसको रेडक्लिफ रेखा के नाम से पुकारा जाता है, जाना जाता है। थर्टी सेवन, दक्षिणी पठार के दक्षिण में संगम काल में तीन राज्यों का उदय हुआ, निम्न में से कौन सा राज्य अभीष्ट राज्य नहीं है? और सही जवाब इसका ऑप्शन बी यानी कि पल्लव।
38, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कहाँ हुई थी? सही जवाब है ऑप्शन बी यानी कि Adyar, that is in Chennai. ठीक है, संगम युग में अरंग कहते थे किसको, ये प्रश्न है और इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थी ऑप्शन सी रंगमंच को अरंग कहते थे। क्वेश्चन नंबर 40, भारत में नदी द्वीप यानी कि रिवर आइलैंड कहाँ पर स्थित है? सही जवाब है ऑप्शन डी गोवा में। 41, कार्बन का सर्वाधिक अस्थायी रूप कौन सा है? सही जवाब है option B graphite. Question number 42, Onge जनजाति जो विलुप्त प्राय होती जा रही है भारत के किस क्षेत्र में निवास करती है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? 42 का बी, ठीक है, अंडमान द्वीप। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित धान्य है जो प्रकृति में नहीं पाया जाता है? मतलब ये कि ऐसा कौन सा ग्रेन है जो कि मानव के द्वारा बनाया गया है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? सही जवाब इसका ट्रिटिकेल। ठीक है, ट्रिटिकेल जो होता है यह गेहूं और एक गेहूं की तरह का ही एक घास होता है, उसका एक हाइब्रिड होता है। ठीक है, इसको नाम दिया गया है ट्रिटिकेल। गेहूं की ही एक प्रजाति है ये और यह प्रकृति में नहीं पाया जाता है, ये हाइब्रिड होता है। अगला प्रश्न, फ्लाइंग सिख के नाम से कौन प्रसिद्ध है? फ्रेंड्स इसका सही जवाब है ऑप्शन ए मिल्खा सिंह। अंत्योदय योजना में चयनित परिवारों की संख्या आधारित होती है। सही जवाब है ऑप्शन बी ग्राम की जनसंख्या पर। ठीक है, अगला प्रश्न, ध्वनि स्तर की पिच निर्भर करती है। 46, सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी यानी कि आवृत्ति पर, फ्रीक्वेंसी। 47, निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन है? भौतिक परिवर्तन कौन सा है? सही जवाब है इसका ऑप्शन सी ऊर्ध्वपातन। ठीक है, 48, भारत का प्रथम विधिक अधिकारी कौन होता है? और सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि भारत का महान्यायवादी। राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता? ये प्रश्न है, राष्ट्रपति किस विधेयक को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता? और सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कि धन विधेयक। और ये रहा खंड ए का लास्ट क्वेश्चन, यूनानी लेखकों के यूनानी लेखकों ने बिंदुसार के लिए किस नाम का प्रयोग किया है? और इसका सही जवाब है फ्रेंड्स ऑप्शन सी अमित्रोचेट्स। ठीक है, अमित्रोचेट्स। तो ये हो गया आपका कुल मिला के 50 प्रश्न खंड अ से। अब चलिए चलते हैं खंड ब पर और इस खंड में हम चुनते हैं हिंदी को। ठीक है, चलिए हिंदी को देखते हैं। और यहाँ पर निर्देश दिया गया है कि निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न के 4 संभावित उत्तर हैं, आपको सही उत्तर चुनना है। तो आपको यहाँ पर एक पैरा दिया गया है, पैरा देखिए, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान दिल्ली के निकट स्थित है, यह हिमालय की निचली श्रेणियों में रामगंगा नदी की घाटी में है। दिल्ली वासी सड़क मार्ग से बड़ी सफलता से सॉरी सरलता से यहाँ पहुँच सकते हैं। वे कुछ रास्ता रेलगाड़ी से और शेष को सड़क मार्ग से भी तय कर सकते हैं।
कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का निर्माण 1936 में हुआ था। यह भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान था। अप्रैल 1973 में शिकारियों से बाघों की रक्षा के लिए बाघ परियोजना का शुभारंभ इसी उद्यान से किया गया। बाघों के अतिरिक्त कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में अन्य अनेक पशु भी बड़ी संख्या में रहते हैं, लाइक एज भालू, लोमड़ी, लकड़बग्घा, सिविट बिलाव भी यहाँ पर रहते हैं। इन पशुओं के अतिरिक्त सांप जैसे भारतीय अजगर, करैत और नागराज भी इस उद्यान में मिल जाते हैं। यहाँ वर्ष भर अनेक पक्षी भी देखे जा सकते हैं, जैसे बगुला, आंजन बगुला, हैरान यानी कि खांग वाली टिटहरी, काले गर्दन वाले लगभग पक्षी भी उद्यान में साल भर देखे जा सकते हैं। वास्तव में पक्षियों की लगभग 580 प्रजातियां कार्बेट उद्यान में पाई जाती हैं। भारत और विदेशों के पर्यटकों को इस उद्यान में आना पसंद है। वे हाथी पर सवार होकर पार्क में बाघ की झलक पाने का आनंद उठाते हैं। हाथी बाघों से नहीं डरते, इसीलिए हाथी की सवारी पर्याप्त सुरक्षित और आनंददायक है। चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं और उसको आंसर को चुनते हैं। क्वेश्चन नंबर 51, अप्रैल 1973 में कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से क्या प्रारंभ किया गया? और सही जवाब है ये बाघ परियोजना। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 52, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में बाघ के अलावा और कौन सा पशु देखा जा सकता है? 52 का सही जवाब है ऑप्शन सी लकड़बग्घा। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 53, प्रजाति शब्द का क्या अर्थ है? प्रजाति शब्द का क्या अर्थ है? सही जवाब है इसकी ऑप्शन सी किस्म। हाथी पर सवारी करके सैर करना क्यों सुरक्षित है? ये प्रश्न है फ्रेंड्स, और इसका सही जवाब आपको पता है ऑप्शन बी, मतलब हाथी बाघों से नहीं डरते, यही वजह होती है। ठीक है। दिल्ली वालों के लिए कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान पहुंचना आसान क्यों है? ये प्रश्न है। सही जवाब है ऑप्शन डी, क्योंकि बहुत निकट होने के कारण वे आसानी से वहां पर जा सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर 56, पिताजी चाय पीकर दफ्तर चले गए, वाक्य में क्रिया भेद बताइए। यानी कि व्याकरण के अंतर्गत क्रिया भेद पर भी आपको नजर रखनी है। सही जवाब ये, यह एक पूर्वकालिक क्रिया है। ठीक है, पूर्वकालिक क्रिया। क्वेश्चन नंबर 57, जिसकी उपमा न दी जा सके वाक्यांश के लिए उचित शब्द है, और सही जवाब है ऑप्शन ए। ठीक है, अनुपम। समुद्र शब्द का पर्यायवाची समूह पहचानिए, और ये क्वेश्चन नंबर 58 है। सही जवाब है ऑप्शन सी उदधि जलधि नदीस सिंधु पारावार। ठीक है, हालांकि रामचरितमानस में भी एक दोहा है, लाइन है, उसमें कहता है रावण की बांधो बारिध जलनिधि उदधि नदीस पयोधि। तो एक साथ जब रावण सुनता है कि राम ने समुद्र पर पुल बना दिया है, तो वो समुद्र के सारे नाम जो होते हैं उसके मुख से निकल पड़ते हैं, बांध्यो बारिधि जलनिधि उदधि नदीश पयोधि। ठीक है, तो ये लाइन अगर आप याद रखेंगे तो समुद्र शब्द के जितने पर्यायवाची इसमें समाहित हो जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर 59 देखते हैं, स्वागत शब्द का सही संधि विच्छेद पहचानिए और इसका सही जवाब क्या होगा? डी, मतलब सुधन आगत। 60 देखिए, हिंदी शब्दकोश के अनुसार संतान, सकल, सचल और सक्षम शब्दों का सही क्रम क्या होगा? मतलब according to dictionary, Hindi dictionary, और सही क्रम होगा ऑप्शन डी के अंतर्गत संतान, सकल, सक्षम और सचल। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 61, जो अव्यय शब्दों, जो अव्यय शब्द दो पदों, पदबंधों या उपवाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं उन्हें कहा गया है। ठीक है, क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन है कि जो अव्यय शब्द दो पदों, पदबंधों या उपवाक्यों को जोड़ने का कार्य करते हैं उन्हें कहा गया है। सही जवाब है ऑप्शन बी, समुच्चय बोधक। क्वेश्चन नंबर 62, दो शब्दों के परस्पर मेल से बने तीसरे शब्द को क्या कहते हैं? सही जवाब है ऑप्शन ए, समास। थर्ड 63, चपल शब्द का उचित विलोम चुनिए। चपल शब्द का उचित विलोम, तो चपल का अर्थ आपको पता ही है चंचल, और इसका विलोम क्या होगा? गंभीर। प्रिय विशेषण के साथ प्रयुक्त होने वाली संज्ञा नहीं है। प्रिय विशेषण के साथ प्रयुक्त होने वाली संज्ञा नहीं है, ये प्रश्न है और सही जवाब है ऑप्शन डी, बैरी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है, ये प्रश्न है और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा। बाकी आप वीडियो को पास करके देख सकते हैं। किस कारक में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग नहीं होता है? किस कारक में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग नहीं होता है, ये प्रश्न है। सही जवाब है ऑप्शन बी, संबोधन कारक में। ठीक है, 67 देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? तो सही जवाब है इसका ऑप्शन सी, मतलब झुठलाना। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है। 68 का सही जवाब होगा यहाँ पर अध्यापक छात्र से पाठ पढ़वाता है। तो यहाँ पर जो छात्र की क्रिया है वो अध्यापक की प्रेरणा से आती है, तो इसलिए इसे प्रेरणार्थक क्रिया कहा जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 69, तुमने मुझे पुस्तक दी, और दूसरा क्या है, तुमने पुस्तक दी, वाक्यों में क्रियाओं का युग्म है। और फ्रेंड्स इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, द्विकर्मक और सकर्मक। किस समास में उत्तर पद प्रधान होता है? तो समास पर भी आपको फोकस करना है। सही जवाब है 70 का बी। ठीक है, तत्पुरुष समास में उत्तर पद प्रधान होता है। क्वेश्चन नंबर 71 देखिए, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अच्छा शब्द विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुआ है? अच्छा शब्द विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुआ है 71 का ए, यह स्थान बहुत अच्छा है। ठीक है, 72 देखिए, अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद नहीं है। अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद नहीं है। इच्छा सूचक, संदेश सूचक, निश्चय सूचक, विधि सूचक। और सही जवाब है ऑप्शन सी, यानी कि निश्चय सूचक। गाल बजाना का सही अर्थ क्या है? सही जवाब होगा ऑप्शन बी, मतलब डींग हाँकना। श्रवण कौशल का अर्थ है, श्रवण कौशल का अर्थ क्या है? सही जवाब है ऑप्शन सी, मतलब सार्थक श्रवण करना। 75 देखिए, लेखन में वर्तमान में स्थान एवं समय की बचत के आधार पर पूर्ण विराम चिन्ह के रूप में प्रयुक्त हो रहा है। 75 का सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, ठीक है। 76 देखिए, निम्नलिखित शब्दों में शुद्ध शब्द कौन सा है? निम्नलिखित शब्दों में शुद्ध शब्द कौन सा है? तो सही जवाब है ऑप्शन ए, प्रक्रिया, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संघर्षी व्यंजन है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? संघर्षी व्यंजन कौन सा है? तो सही जवाब फ्रेंड्स इसका 77 का डी, ठीक है, डी सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं, 78, प्रत्युत्पन्न प्रत्युत्पन्नमति शब्द में उपसर्ग है, ठीक है, ये शब्द है यहाँ पर प्रत्युत्पन्नमति शब्द में उपसर्ग बता, बताना है आपको, और सही जवाब है इसका ऑप्शन बी प्रति, ठीक है। 79 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज है? ये प्रश्न है यहाँ पर, कौन सा शब्द देशज है? 79 का सही जवाब है ऑप्शन बी लोटा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कमल का पर्यायवाची शब्द नहीं है? ये प्रश्न है, कमल का पर्यायवाची शब्द नहीं है, और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी नलिन, ठीक है। बाकी जो उत्पल, राजीव, ये दोनों जो होते हैं ये कमल के पर्यायवाची माने जाते हैं। तुमने इतना अच्छा काम किया और मुझे खबर ही न दी, यह वाक्य है, तो किस प्रकार का वाक्य है ये पहचानना है। यह है विस्मयादिबोधक। अनिवार्य का विलोम, अनिवार्य का विलोम बताना है, और सही बात है इसका ऑप्शन सी मतलब ऐच्छिक। नंद कुमार का पर्यायवाची निम्नांकित में से नहीं है, नंद कुमार का पर्यायवाची, तो सही जवाब इसका ऑप्शन डी नंदराम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 84 पे चलते हैं। 84 क्वेश्चन है, दान शब्द में किस प्रकार की संज्ञा मानी जाएगी? दान शब्द में किस प्रकार की संज्ञा मानी जाएगी? सही जवाब है ऑप्शन बी, मतलब यह भाववाचक संज्ञा है, तो संज्ञा भी ध्यान दीजिएगा। अधिपत में उपसर्ग है, 85 का सही जवाब है अ। 86, किस आचार्य ने रस को इस प्रकार परिभाषित किया है? किस आचार्य ने रस को इस प्रकार परिभाषित किया है? 86 का बी सही जवाब होगा, आचार्य भरत ने, ठीक है। उपसर्ग में सर्ग का अर्थ होता है, क्या होता है? उपसर्ग में सर्ग का अर्थ होता है ऑप्शन डी, 87 का डी, ये सभी, यानी कि सृष्टि करना, निर्माण करना या फिर रचना करना। 88 देखिए, तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो तत्सम शब्द का चयन करना है आपको, सही जवाब है इसका ऑप्शन डी आश्रय। 89, जो धातु या शब्द के अंत में जोड़ा जाता है उसे डैश कहते हैं। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, उसे कहते हैं आप प्रत्यय। 90, वर्णमाला कहते हैं शब्द समूह को, वर्णों के आकलन को, शब्द गणना को या फिर वर्णों के व्यवस्थित समूह को। ठीक है, ये प्रश्न है यहाँ पर, वर्णमाला किसे कहते हैं और सही जवाब इसका क्या है? सही जवाब है ऑप्शन डी वर्णों के व्यवस्थित समूह को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 91, जिस संज्ञा में केवल एक ही व्यक्ति का बोध हो डैश कहलाती है। तो सही जवाब है यह ऑप्शन डी, जिस संज्ञा में केवल एक ही व्यक्ति का बोध हो। तो फ्रेंड्स सही जवाब क्या होगा इसका? ऑप्शन बी, यह होगी व्यक्तिवाचक संज्ञा। स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, ये प्रश्न है यहाँ पर, और सही जवाब है ऑप्शन सी, स्वर संधि के 5 भेद होते हैं। 93 का डी देखिए, सॉरी लो उत्तर ही बता दिया आपको। जिस सामासिक पद का पहला पद प्रधान हो, जिस सामासिक पद का पहला पद प्रधान हो वह कहलाता है, और फिलहाल इसमें से इसका कोई जवाब नहीं है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर 93 का 93 को हम दोबारा से देख लेते हैं। जिस सामासिक पद का पहला पद प्रधान हो वह कहलाता है। तो अकॉर्डिंग टू this option सही जवाब होगा अव्ययी भाव समास। आपको बता दें कि जिस समस्या का पूर्व पद प्रधान हो और वह अव्यय हो उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। जैसे यथामति और आमरण, इसमें यथा और आ क्या है, अव्यय हैं। जहाँ एक ही शब्द की बार बार आवृत्ति हो वहाँ पर अव्ययी भाव समास होता है। जैसे कि दिनों दिन, रातों रात, घर घर, हाथों हाथ। ठीक है, तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी। 94 देखिए, विचित्र अथवा आश्चर्यजनक वस्तु या घटना को देखकर हृदय में कौतूहल तथा आश्चर्य का भाव उत्पन्न होता है, उसे कौन सा रस कहते हैं? विचित्र अथवा आश्चर्यजनक वस्तु या घटना को देखकर हृदय में कौतूहल तथा आश्चर्य का भाव उत्पन्न होता है, उसे कौन सा रस कहते हैं? 94 सही जवाब है इसका अद्भुत रस। ठीक है, अपकृत्य में उपसर्ग बताना है आपको 95 में, सही जवाब है इसका ऑप्शन सी यानी कि अप। 96 देखिए, कान भरना मुहावरे का सही अर्थ बताना है और सही जवाब है ऑप्शन सी मतलब चुगली करना। 97 देखिए, अभिषेक का संधि विच्छेद बताना है आपको और सही जवाब है इसका ऑप्शन बी अभिधन शेख। ठीक है, और फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, 98 देखते हैं। 98 है, हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द है सामग्री, अमीर, नारी, शिला। और हमेशा बहुवचन में क्या प्रयोग होता है? सामग्री। ठीक है, और 99, 99 का 32 दांतों में जीभ लोकोक्त का आशय क्या है, ये बताना है आपको। सही जवाब इसका शत्रुओं से घिरा रहना। और ये रहा जो पेपर वन है उसका सौवां प्रश्न, यानी कि खंड जो द्वितीय है उसका अंतिम प्रश्न, और सही जवाब है ऑप्शन डी। प्रश्न क्या है? मनुष्य के विचारों को पूर्णता से प्रकट करने वाले पद समूह को कहते हैं क्या? वाक्य कहते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये है स्मृति पर आधारित सौ प्रश्न बीएड 2018 की प्रवेश परीक्षा का जो पेपर वन था, और इससे आपको एक आइडिया ये लग जाएगा कि किस प्रकार से आपको प्रश्नों को तैयार करना है, कौन-कौन से टॉपिक आपके लिए नेसेसरी हैं। जो द्वितीय, जो दूसरा पेपर है यानी कि द्वितीय प्रश्न पत्र, उसके लिए आप बने रहिए चैनल पर, और यहाँ पर आप आई बटन को भी सर्च कर सकते हैं, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दूसरे वीडियो का लिंक भी जल्दी मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और चैनल पर बने रहिए, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आप इस परीक्षा में अच्छे अंकों से उत्तीर्ण हो तो जितने भी करंट अफेयर्स के वीडियोज अपलोड होते हैं और बाकी के जो भी वीडियो अपलोड हो रहे हैं उनका नोटिफिकेशन उनका नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए कृपया आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day, God bless you all.